दोस्तों अभी आप मेरी स्क्रीन पे जो वेबसाइट देख रहे हैं ना, ये दोस्तों मेरी ecommerce Website. मैं आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके दिखा देता हूं। ये देखिए हमारी ecommerce Website है। एंड अगर आप इस वेबसाइट में देखेंगे ना दोस्तों, तो हमने इस वेबसाइट के अंदर कुछ कैटेगरीज भी बना रखी है एंड अलग-अलग कैटेगरीज के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे काफी सारे प्रोडक्ट भी अपलोड कर रखे हैं। जिससे क्या होगा दोस्तों, जब भी इस वेबसाइट पे ट्रैफिक आएगा, अब देखिए ट्रैफिक लाने के तो कई ऑप्शंस हैं, जैसे एसईओ भी ट्रैफिक लाने का एक ऑप्शन है, उसके अलावा हम Facebook पे एड रन करके भी ट्रैफिक ला सकते हैं, इसके अलावा दोस्तों हम गूगल पे एड रन करके भी वहां से भी हम ट्रैफिक ला सकते हैं। तो जब भी दोस्तों यहाँ पे कोई नया कस्टमर आएगा, उसको यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरीज मिलेगी, अलग-अलग प्रकार के प्रोडक्ट मिलेंगे, जिससे क्या होगा कि कस्टमर अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग यहाँ से प्रोडक्ट फिल्टर करेगा एंड वो उसको ऑर्डर कर देगा। एंड जैसे ऑर्डर करेगा हमें ऑर्डर मिल जाएंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों पता क्या होती है, ecommerce Website में आपके पास ऑर्डर आने चाहिए। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये हमारी न्यू ecommerce Website है एंड इस न्यू ecommerce Website में मुझे ऑर्डर भी मिलने लग गए। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, देखिए ये इस ecommerce Website का ऑर्डर पेज है। आप यहाँ पे ऊपर यूआरएल देख सकते हैं वॉक्सकार्ट डॉट इन एंड यहाँ पे देखिए मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करके दिखा देता हूँ, ये इसका ऑर्डर पेज है जहां पे अभी तक हमें 21 ऑर्डर्स रिसीव हो चुके हैं। एंड ऑर्डर आने का सिंपल मतलब पता है क्या होता है, आपको अगर ऑर्डर मिल रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपकी अर्निंग चालू हो चुकी है। आप देखिए कई सारे लोग ये सोच रहे होंगे, आप ये सोच रहे होंगे कि इस वेबसाइट के बारे में या ऑर्डर्स के बारे में इस वीडियो में मैं आपको क्यों बता रहा हूं, कहीं मैं प्रमोशन वगैरह तो नहीं कर रहा हूं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरा इस वेबसाइट के बारे में बताने का ऐसा कोई मकसद नहीं है कि मैं अपनी वेबसाइट का इस वीडियो में प्रमोशन कर रहा हूं। देखिए मेरी वेबसाइट के बारे में इस वीडियो में बताने का सिर्फ एक ही रीजन है, एक ही मकसद है एंड वो दोस्तों ये है, आज का ये जो हमारा वीडियो टॉपिक होने वाला है ना, ये होने वाला दोस्तों ecommerce Website सेटअप के बारे में। देखिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप दोस्तों खुद अपने लिए अगले 20 से 25 मिनट में एक ecommerce Website को कैसे बना सकते हैं विदाउट कोडिंग नॉलेज वर्डप्रेस के साथ, जिसमें मैं पहले स्टेप में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आप अपने लिए ecommerce Website बना रहे हैं तो आप डोमेन नेम कैसे चूज करेंगे, डोमेन नेम कैसे और आपको कहां से लेना है। दूसरे स्टेप में मैं आपको ये भी गाइड करूंगा कि अगर आप ecommerce Website बना रहे हैं तो देखिए होस्टिंग भी आपके लिए एक रिक्वायरमेंट है, आपको होस्टिंग कैसे और कहां से लेनी है, कौन सी होस्टिंग प्लान आपको चूज करना पड़ेगा। एंड उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस प्रकार से आप होस्टिंग एंड डोमेन को कनेक्ट करके आप वर्डप्रेस इंस्टॉल कर सकते हैं एंड किस प्रकार से आप थीम वगैरह इंस्टॉल करके कंप्लीट एक ecommerce Website को शुरू कर सकते हैं। वीडियो के एंड में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि किस प्रकार से आप ecommerce Website सेटअप करने के बाद उसमें प्रोडक्ट अपलोड करोगे। ठीक है, तो complete e commerce video tutorial होने वाला है, एंड तक जरूर देखिएगा। एंड तक देखोगे तो कंप्लीट जानकारी आपको मिलेगी एंड आप भी बिजनेस शुरू करके, ecommerce business शुरू करके हर महीने अच्छी कमाई कर पाएंगे। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं वीडियो की। एंड अब मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप स्टेप बाय स्टेप अपने लिए एक ecommerce website को बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप ecommerce website बना रहे हैं वर्डप्रेस के साथ तो उसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं, वो पहले आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी। देखिए ecommerce website को बनाने के लिए या किसी भी वेबसाइट को सेटअप करने के लिए पहला जो रिक्वायरमेंट होता है वो होता है दोस्तों आपके पास एक डोमेन नेम होना चाहिए। डोमेन नेम का मतलब क्या होता है दोस्तों, आपके पास एक नेम होना चाहिए जिसके नाम से आप अपनी वेबसाइट को बनाएंगे। आपने कभी अमेजॉन का नाम सुना है? दोस्तों अमेजॉन भी एक डोमेन नेम है। उसी प्रकार से दोस्तों किस नाम से आप अपनी वेबसाइट को बनाना चाहते हैं उस नाम से पहले आपको डोमेन नेम लेना पड़ेगा। दूसरा रिक्वायरमेंट है आपके पास होस्टिंग होनी चाहिए। देखिए अगर आप ecommerce business शुरू करना चाहते हैं, ecommerce website सेटअप करना चाहते हैं, तो आपके पास एक ऐसी होस्टिंग होनी चाहिए जो फास्ट वर्क करे, ठीक है। क्योंकि अगर आप ecommerce website बनाओगे तो वहां पे आप डेली प्रोडक्ट अपलोड करोगे एंड जितने ज्यादा प्रोडक्ट आप अपलोड करोगे उतना ज्यादा आपका सर्वर लोड पड़ता जाएगा। अगर सर्वर लोड पड़ा एंड ट्रैफिक आया आपके पास तो आपकी वेबसाइट स्लो हो जाएगी या फिर दोस्तों क्रैश हो जाएगी। तो आपको एक ऐसी होस्टिंग चूज करनी पड़ेगी जो क्रैश नहीं हो, स्लो नहीं हो एंड स्मूथली आपकी वेबसाइट उस पर चलती रहे, ठीक है। तो वो आप कैसे कंप्लीट कर सकते हैं मैं आपको वो भी गाइड कर देता हूं। तो, तो हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले स्टेप से कि आप अपनी वेबसाइट को बनाने के लिए डोमेन नेम कैसे ले सकते हैं, होस्टिंग कैसे ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप एक बिगनर है और आपको ज्यादा जानकारी इसके बारे में नहीं है तो इसका एक सिंपल सोल्यूशन है, आपको जाना है दोस्तों WordPress डॉट ओ आर जी पे एंड यहाँ पे दोस्तों आपको जाना है होस्टिंग पे। एंड होस्टिंग पे जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं वर्डप्रेस आपको रिकमेंड कर रहा है बेस्ट होस्टिंग, ठीक है, जिसमें आप यहाँ पे सबसे नंबर वन पे देख सकते हैं ब्लू होस्ट, ठीक है। देखिए ब्लू होस्ट दोस्तों एक आ, लीडिंग कंपनी है होस्टिंग के अंदर, होस्टिंग प्रोवाइडर के अंदर, एंड ये वर्डप्रेस की तरफ से रिकमेंडेड है एंड ये फास्ट होस्टिंग प्रोवाइड करता है आपको, जिसके अंदर आप अपनी ecommerce website को बड़े स्मूथ तरीके से चला सकते हैं। एंड इनका सबसे जो मुझे बेस्ट बेनिफिट लगता है ना, वो लगता है दोस्तों इनका 24/7 सपोर्ट। मेरी वेबसाइट भी यहाँ पे मैंने काफ़ी सारी रन कर रखी है एंड मैं अपनी क्लाइंट्स की जो वेबसाइट्स है वो भी दोस्तों ब्लू होस्ट में चलाता हूँ। एंड आप यहाँ पे अगर अपनी ecommerce website को सेटअप कर रहे हैं वर्डप्रेस के अंदर तो वर्डप्रेस आपको खुद ब्लू होस्ट रिकमेंड कर रहा है, ठीक है। तो देखिए अब हम चलते हैं यहाँ पे ब्लू होस्ट पे। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं अभी हमारे सामने ब्लू होस्ट ओपन हो चुका है एंड इसका जो यूआरएल है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप जैसे क्लिक करेंगे आप इस पेज पे विजिट कर लेंगे। अब देखिए दोस्तों, अगर आप ecommerce website सेटअप करना चाहते हैं तो मैंने आपको पहले ही बताया है कि आपके पास दो रिक्वायरमेंट का होना जरूरी है। पहला आपके पास डोमेन नेम होना चाहिए एंड दूसरा आपके पास होस्टिंग होना चाहिए। तो दोस्तों आप ब्लू होस्ट से डोमेन नेम भी ले सकते हैं एंड यहां से होस्टिंग भी ले सकते हैं, ठीक है।
तो अगर आप इस पेज पर विजिट करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। एक और चीज़ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा जो काफ़ी सारे लोगों के लिए कंफ्यूजन वाला काम होता है। देखिए अगर आप कोई भी ecommerce website बना रहे हैं या कोई भी वेबसाइट बना रहे हैं तो डोमेन नेम आपको कौन सा लेना चाहिए, कई सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। देखिए दोस्तों अगर आप एक न्यू वेबसाइट बना रहे हैं या फिर आप एक अकॉर्डिंग टू ब्रांड आप अपना बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो आप कोई भी डोमेन नेम ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपको तीन प्रकार के डोमेन नेम दिखेंगे ब्लू होस्ट पे, आ, जिसके अंदर देखिए दोस्तों आप डॉट बिज ले सकते हैं, डॉट को ले सकते हैं, डॉट क्लब ले सकते हैं। डॉट बिज दोस्त मीन्स का मतलब होता है दोस्तों आप अपना कोई भी नया ecommerce website या कोई भी बिजनेस वगैरह स्टैब्लिश कर रहे हैं तो आप यहाँ पे देखिए दोस्तों डॉट बिज वाला डोमेन नेम ले सकते हैं। दूसरा दोस्तों अगर आप यहाँ पे कोई भी स्टार्टअप कर रहे हैं, आप एक एंटरप्रेन्योर है, कोई क्रिएटर है, तो भी दोस्तों आप डॉट को डोमेन नेम ले सकते हैं। एंड डॉट को दोस्तों मैं आपको बता दूं ग्लोबली वर्क करता है अकॉर्डिंग टू ब्रांड्स, तो आप डॉट को वाला जो डोमेन नेम है वो भी ले सकते हैं। तीसरा दोस्तों यहाँ पे है डॉट क्लब वाला। देखिए दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर है या फिर आप एक कोई क्लब वेबसाइट वगैरह शुरू कर रहे हैं तो आप यहाँ पे डॉट क्लब वाला डोमेन नेम भी अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप अपने लिए एक ecommerce website शुरू कर रहे हैं तो आपको कौन सा डोमेन नेम लेना चाहिए। देखिए दोस्तों आप अगर ऐसा कोई ecommerce website शुरू कर रहे हैं जिसको आप आ, पूरी दुनिया में चलाना चाहते हैं या फिर आप किसी भी कंट्री में चलाना चाहते हैं तो आप डॉट को ले सकते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आपको कर, क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे डोमेन नेम सर्च करना है। तो मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ ट्रेंडी क्लोथ्स, ठीक है, एंड मैं यहाँ पे दोस्तों चूज कर लूंगा डॉट बिज की जगह डॉट को, एंड मैं यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं जैसे हमने सर्च किया यहाँ पे trendy clothes dot co and यहाँ पे हमें ये जो डोमेन नेम है वो यहाँ पे मिल रहा है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट एक और बात पता है क्या है, यहाँ पे अभी हाँ, अगर हम लोग यहाँ पे डॉट को डोमेन नेम ले रहे हैं दोस्तों तो अभी यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, आ, हमें थर्टी डेज का फ्री होस्टिंग ट्रायल भी मिल रहा है ब्लू होस्ट की तरफ से, जिससे जिसका मतलब है कि हमें यहाँ पे आ, एक चांस मिल रहा है थर्टी डेज का, जिसके अंदर हम अपनी ecommerce website को सेटअप कर सकते हैं। एंड यस, हम लोग नेक्स्ट थर्टी डेज के लिए यहाँ पे एक फ्री होस्टिंग लेके अपनी वेबसाइट को हम सेटअप कर सकते हैं, उसमें प्रोडक्ट वगैरह अपलोड कर सकते हैं एंड उसके बाद हम लोग सेल वगैरह लाके हम अपनी अर्निंग को स्टार्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे हमें देखिए यहाँ पे होस्ट योस्ट एसईओ प्लगइन भी मिलेगा एंड साथ में हमें डोमेन नेम भी मिल रहा है। एंड योस्ट एसईओ प्लगइन का मतलब है, होता है कि दोस्तों अगर हमें योस्ट एसईओ प्लगइन मिलेगा तो हम अपनी वेबसाइट का एसईओ कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए लिमिटेड पीरियड ऑफर है हमारे लिए। अगर हम लोग यहाँ पे डोमेन नेम ले रहे हैं तो हमें यहाँ पे फ्री होस्टिंग मिल रहा है ब्लू होस्ट की तरफ से थर्टी डेज के लिए। एंड इसके अलावा दोस्तों अगर आप पेड होस्टिंग वगैरह परचेज करेंगे यहाँ पे, जब भी हमारा थर्टी डेज का प्लान एक्सपायर होता है तो हमें यहाँ पे डिस्काउंट ऑफर्स भी मिलेंगे। एंड अभी ब्लैक फ्राइडे के ऑफर्स भी चल रहे हैं, अगर आप चाहें तो अभी इस आ, आ, होस्टिंग को इजीली परचेज कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ट्रेंडी क्लोथ्स का नाम से डोमेन नेम चूज किया अपनी वेबसाइट को बनाने के लिए। अब आपको करना क्या है दोस्तों, ये जो आपका डोमेन नेम आपने चूज किया ना, इसको चेकआउट करना है। तो आप नीचे स्क्रॉल डाउन करिए एंड यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं शॉपिंग कार्ट के अंदर हमें यहाँ पे फ्री ट्रायल बेसिक होस्टिंग मिल रही है वन मंथ के लिए। एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों हमें एक डोमेन नेम भी मिल रहा है वन ईयर के लिए। एंड इसका जो टोटल कॉस्ट है अभी आ रहा है सेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे एंड इसको हम लोग जो है चेकआउट कर लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो डोमेन नेम है वो हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों start your website for free and इसके अंदर हमें क्या क्या मिलेगा, प्लान डिटेल्स वगैरह आप देख सकते हैं, जिसके अंदर हमें वन वेबसाइट का ऑप्शन मिल रहा है। एंड यहाँ पे देखिए हमें one hundred plus WordPress themes भी मिलेगी एंड ये सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, हमें कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा। यहाँ पे पचास जीबी स्टोरेज हमें मिलेगा, ऑटोमेटिकली डेली मालवेयर स्कैन हमें मिलेंगे। एंड इसके अलावा देखिए हमें यहाँ पे अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिलेगा, स्पीड बूस्टिंग मिलेगी, जिससे हमें हमारी जो साइट होगी वो स्पीडली ओपन होने वाली है। उसके अलावा देखिए हमें यहाँ पे थर्टी डेज का एसएसएल सर्टिफिकेट भी मिलने वाला है। एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों हमें और बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली है। एंड ये देखिए फ्री होस्टिंग बिल्डर वगैरह भी हमें यहाँ पे साथ में मिलने वाला है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, अपनी होस्टिंग वेबसाइट को हम इजीली यहाँ पे बिल्ड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये दोस्तों हमारी कंप्लीट डिटेल्स हैं जिसका हमें कोई चार्ज वगैरह नहीं करना पड़ रहा है, फ्री होस्टिंग हमें यहाँ पे मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड इसका टोटल अमाउंट यहाँ पे देख सकते हैं सेवन हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज़, जिसका मतलब है कि सिर्फ आठ सौ रुपये में आपने अपनी ecommerce Website को यहाँ पे बिल्ड कर लिया। अब आपको करना क्या है दोस्तों, प्रोसीड विद थर्टी डेज ट्रायल के ऊपर आपको क्लिक करना है। एंड ये देखिए आपके सामने एक फॉर्म खुलेगा। तो आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपको ईमेल एड्रेस डालनी है, फर्स्ट नेम डालना, लास्ट नेम डालना है एंड यहाँ पे देखिए एड्रेस वगैरह डालना है एंड यहाँ पे इसका चेकआउट आपको करना है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मैंने पूरी पेमेंट डिटेल्स यहाँ पे डाल दी है। एंड जैसे दोस्तों पेमेंट डिटेल्स वगैरह आप डालेंगे, यहाँ पे आपको परचेज नाउ के ऊपर क्लिक करना है एंड ये जो डोमेन नेम है वो आपको परचेज कर लेना है, जिसके साथ दोस्तों आपको यहाँ पे थर्टी डेज का फ्री होस्टिंग ट्रायल भी मिलने वाला है। तो मैं यहाँ पे इस डोमेन नेम को चेकआउट कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं हमने जो डोमेन नेम है वो परचेज कर लिया है। एंड जैसे दोस्तों आप डोमेन नेम को परचेज करेंगे, यहाँ पे देखिए डोमेन नेम आपको ऑप्शन मिल रहा होगा एंड यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है, पासवर्ड क्रिएट करने के ऑप्शन आ रहे हैं। तो आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे एक पासवर्ड क्रिएट करना है जिससे आप यहाँ पे दोबारा अपने अकाउंट को लॉग इन कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट कर लिया है एंड उसके बाद दोस्तों आपको टर्म्स एंड पॉलिसी पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे क्रिएट अकाउंट के ऊपर आपको क्लिक करना है। ठीक है, जैसे दोस्तों आप क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करोगे, हमारा यहाँ पे देखिए ब्लू होस्ट के अंदर हमने फर्स्ट फर्स्ट टाइम अगर हमने परचेज किया होस्टिंग वगैरह तो हमारा फर्स्ट टाइम यहाँ पे अकाउंट क्रिएट होगा। एंड नेक्स्ट टाइम अगर आप अपनी होस्टिंग को या फिर आप अपने डोमेन नेम को ओपन करना चाह रहे हैं या फिर अपनी वेबसाइट के अंदर आप कुछ इंस्टॉल वगैरह करना चाह रहे हैं, तो यहीं से दोस्तों आपको क्या करना है, आपका डोमेन नेम एंड यहाँ पे आपका जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है वो पासवर्ड आपको डालना है एंड यहाँ पे अपना अकाउंट आपको लॉगिन करना है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं हम जो हमारा अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है। एंड जैसे दोस्तों आपका अकाउंट क्रिएट होगा, यहाँ पे आपको करना क्या है, क्रिएट योर वेबसाइट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने तीन स्टेप खुलेंगे, no need, help needed, little help, do it for me. तो यहाँ पे आपको करना क्या है, स्किप दिस स्टेप के ऊपर आपको क्लिक करना है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आपका पर्पस क्या है, आप किसके लिए यहाँ पे जो है वेबसाइट वगैरह बना रहे हैं। तो यहाँ पे ब्लॉग है, स्टोर है, बिजनेस है, पोर्टफोलियो है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे स्टोर के ऊपर क्लिक करेंगे क्योंकि हम यहाँ पे एक ecommerce website को सेटअप कर रहे हैं। तो हमने यहाँ पे ये चूज़ किया and what type is it. तो यहाँ पे देखिए एजुकेशन, हेल्थ, यहाँ पे हमें कैटेगरी पूछ रहा है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे ecommerce कैटेगरी को चूज़ कर लेंगे। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे साइट किसके लिए आप क्रिएट कर रहे हैं, तो यहाँ पे माई सेल्फ के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे कंटिन्यू बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपसे पूछे जरा आप आपकी साइट के बारे में बताइए। तो यहाँ पे देखिए आपकी साइट का नाम आप क्या रखना चाहते हैं, तो यहाँ पे हमने रखा ट्रेंडी क्लोथ्स, ठीक है, ट्रेंडी क्लोथ्स। एंड उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे टैगलाइन आपको क्या आ, आ, जो है डालना है, तो यहाँ पे ऑनलाइन शॉपिंग या कुछ भी आप डाल सकते हो, ठीक है, ऑनलाइन शॉपिंग करके आप टैगलाइन डाल सकते हो। एंड उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखिए we finding WordPress theme that inspire you. तो यहाँ पे देखिए हमें कुछ थीम्स वगैरह मिलेंगी। तो यहाँ पे फ्री एंड ऑप्शन आपको मिल रहा है। एंड अभी यहाँ पे देखिए कोई भी जो थीम वगैरह है वो आप यहाँ पे इजीली यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए सारी uh, जो है थीम्स वगैरह आपको यहाँ पे फ्री वाली मिल रही है। तो हम क्या करेंगे, यूज़ दिस थीम के ऊपर क्लिक कर देंगे एंड उसके बाद दोस्तों हम इस थीम को इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पे देखिए great work, we are installing WordPress. And जो वर्डप्रेस है वो अभी हमारी साइट में इंस्टॉल हो रहा है। एंड आज का ये जो ecommerce website है दोस्तों वो हम वर्डप्रेस में ही बनाने वाले हैं। तो हमारा वर्डप्रेस यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है एंड एक हमारे पास यहाँ पे थीम इंस्टॉल हो चुकी है हमारी साइट में, ठीक है। तो अब देखिए इस प्रकार से आपके सामने एक नेक्स्ट पेज खुल जाएगा जिसके अंदर आप अपनी साइट को ईजिली आप देख सकते हैं। अब आपको करना क्या, देखिए यहाँ पे माई साइट्स के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों माई साइट्स के ऊपर क्लिक करेंगे, जो वेबसाइट आपने बनाई है यहाँ पे देखिए ट्रेंडी क्लोथ्स डॉट को देख सकते हैं आप। तो इस साइट के ऊपर आप विजिट कर सकते हैं, मैनेज साइट्स के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों मैनेज साइट्स के ऊपर आप क्लिक करोगे, ये देखिए जो आपकी साइट है वो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से लिस्ट हो चुकी है।
अब देखिए दोस्तों, आपकी साइट लिस्ट हो चुकी है एंड यहाँ तक आपका मैं आपको बता दूं पहला जो स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है, जिसके अंदर आपने एक डोमेन नेम ले लिया एंड आपका होस्टिंग भी आपने यहाँ पे परचेज कर लिया। होस्टिंग हमने कहाँ से परचेज किया है? हमने परचेज किया दोस्तों ब्लू होस्टर से। एंड ब्लू होस्ट दोस्तों मेरी तरफ से भी आपके लिए रिकमेंडेशन है, वर्डप्रेस की तरफ से भी रिकमेंडेशन है एंड हमारे जितने भी क्लाइंट्स के वेबसाइट हम लोग बनाते हैं वो बनाते हैं हम लोग वर्डप्रेस पे एंड सॉरी ब्लू होस्ट पे। तो Bluehost easy to setup है, इजी टू इंस्टॉल है, इजी टू यूज़ है एंड इसकी फास्ट होस्टिंग आपको मिलती है, 24/7 सपोर्ट आपको मिलता है, जिससे आपको काफ़ी ईजी और आसान हो जाएगा आपकी वेबसाइट को रेगुलर मैनेज करना। ठीक है, तो आई होप यहाँ तक आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी, समझ में आ गया होगा। एंड यहाँ तक आपको कोई डाउट रहेगा, कोई आपको सवाल करना है तो आप वो मुझे कमेंट में जाके पूछना, मैं आपके सवालों के जवाब देने की जरूर कोशिश करूंगा। बाकी ब्लू होस्ट के एंड वर्डप्रेस के जो यूआरएल है वो मैं आपको दे दूंगा, जहां पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि वर्डप्रेस आपको खुद ब्लू होस्ट रिकमेंड करता है एंड ब्लू होस्ट का जो पेज है जहां से आप डोमेन नेम ले सकते हैं, होस्टिंग ले सकते हैं, उसका लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उस पर क्लिक करके वहां पर भी विजिट कर सकते हैं। ठीक है, तो आई होप यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। यहां तक दोस्तों हमारा डोमेन नेम हमने परचेज कर लिया, होस्टिंग परचेज कर ली एंड होस्टिंग का हमने यहाँ पे कोई चार्ज नहीं दिया है, हमने सिर्फ डोमेन का चार्ज दिया है एंड ये सिर्फ हमें मिला सिर्फ फोर हंड्रेड रुपीज में, यानी कि एट टू नाइन हंड्रेड रुपीज में हमारी कंप्लीट ecommerce website बन चुकी है एंड ecommerce business हमारा शुरू हो चुका है। तो मैंने आपको पहले ही बताया था वीडियो शुरू करते टाइम कि मैं आपको 1000 से 1500 रुपए में ecommerce website कैसे बना सकते हैं वो मैं आपको बता दूंगा एंड विदाउट कोडिंग आप कैसे बना सकते हैं, कैसे बिजनेस शुरू कर सकते हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। आप देखिए आपको करना क्या है दोस्तों, आपकी वेबसाइट बन चुकी है यहाँ पे एंड अब आपको इस वेबसाइट के अंदर विजिट करना है, यहाँ पे थीम वगैरह इंस्टॉल करने हैं एंड फाइनली आपको प्रोडक्ट अपलोड करके आपका काम कंप्लीट करना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, लॉग इन टू वर्डप्रेस का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, इसके ऊपर क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे हमें ब्लू होस्ट रिडायरेक्ट करेगा हमारी वेबसाइट के ऊपर, जहां पे हम अपनी वेबसाइट के अंदर थीम वगैरह को इंस्टॉल कर सकते हैं, प्रोडक्ट वगैरह को अपलोड कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आप लॉग इन टू वर्डप्रेस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने जो ट्रेंडी क्लोथ्स डॉट को वेबसाइट है हमारा, इसका डब्ल्यू पी एडमिन हमारे सामने ओपन हो चुका है। देखिए अगर आप जैसे यहाँ पे W log in to WordPress करेंगे ना, आपके सामने आपकी साइट का यूआरएल खुल जाना चाहिए। अगर आपकी साइट का यूआरएल आपके सामने ओपन नहीं हो रहा तो आप क्या करोगे दोस्तों, ब्लू होस्ट की जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पे जाओगे एंड इनका जो कॉन्टैक्ट नंबर आपको दे रखा है, हेल्पलाइन नंबर, जहाँ पे आपको ट्वेंटी फोर सेवन सपोर्ट मिलता है, उनकी टीम को आप कॉल कर सकते हैं एंड यस आप उनकी टीम से जो भी प्रॉब्लम है वो शेयर कर सकते हैं, वो आपकी हेल्प करेंगे। एंड आपका डोमेन नेम अगर आपसे असाइन नहीं हो रहा है या रिडायरेक्ट नहीं हो रहा है तो आप उनकी टीम से हेल्प लेके वो सारी चीजें आप खुद कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं हमारी जो साइट का यूआरएल है वो इस प्रकार से अभी हमारे सामने ओपन हो चुका है। एक बार हम इस साइट को ओपन करके देख लेते हैं कि किस प्रकार से हमारी जो साइट है वो दिख रही है। एंड इस साइट के अंदर फिर हम क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू ecommerce business हम लोग यहाँ पे एक uh, जो uh, क्या बोलते हैं इसको थीम वगैरह वो भी इंस्टॉल करेंगे एंड उसके बाद हम प्रोडक्ट वगैरह अपलोड भी करना भी सीखेंगे। तो यहाँ पे अभी आप दोस्तों देख सकते हैं हमारी जो वर्डप्रेस की ecommerce website है यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं यहाँ तक सेटअप हो चुकी है, यानी कि वर्डप्रेस इंस्टॉल हो चुका है, साइट यूआरएल ओपन हो चुका है एंड अभी तक हमारा जो काम है वो यहाँ तक हो चुका है। तो फाइनली अभी इस वेबसाइट में हम लोग दोस्तों थीम वगैरह इंस्टॉल करना सीख लेते हैं एंड उसके बाद प्रोडक्ट कैसे अपलोड करते हैं वो सीख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, वापस से जाना है दोस्तों आपको डैशबोर्ड पे एंड यहाँ पे हम लोग यहाँ पे एक थीम इंस्टॉल करेंगे। थीम वैसे दोस्तों आप फ्री भी इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर आपके पास कोई पेड थीम पड़ी है तो वो भी आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगा दोस्तों, इसको देखिए एक बार यहाँ पे क्रॉस कर देता हूँ एंड यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे देखिए आपको अपीयरेंस का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली आपको अपीयरेंस के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको थीम्स के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, जैसे दोस्तों आप थीम के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे अगर आपके पास कोई थीम पड़ी है पेड वाली तो उस थीम को आप जो है यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको करना क्या है, अपलोड थीम के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप अपनी नई थीम जो है अपलोड कर सकते हैं। या फिर देखिए दोस्तों आपको वर्डप्रेस की तरफ से भी कुछ यहाँ पे जो है फ्री थीम्स मिलती हैं, जिन थीम्स को भी वैसे आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, इन थीम्स को वगैरह को यूज़ नहीं करूंगा। आज मैं आपको यहाँ पे एक ऐसा सोल्यूशन भी देता हूं जिसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए आपको करना क्या है, मैं जाता हूं प्लगइन के अंदर एंड यहाँ पे देखिए आपको ऐड न्यू प्लगइन के ऊपर क्लिक करना है एंड ऐड न्यू प्लगइन के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक प्लगइन इंस्टॉल करेंगे जिसके अंदर हमें कुछ फ्री थीम्स मिलती है एंड वहाँ पे आपको ecommerce का थीम भी मिल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको आना है अपीयरेंस में, सर्च प्लगइन्स में एंड यहाँ पे देखिए आपको रेडी थीम्स डालना है एंड आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करोगे ना, आपके सामने जो थीम्स रेडी टेम्पलेट्स हैं वो हमारे सामने आ जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए स्टार्टर टेम्पलेट करके आपके सामने एक प्लगइन आएगा। आपको करना क्या है, इंस्टॉल बटन पे क्लिक करना है एंड ये जो प्लगइन है इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। ठीक है, जैसे प्लगइन इंस्टॉल होगा हम इस प्लगइन को एक्टिवेट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्लगइन एक्टिवेट का ऑप्शन आ चुका है आपके सामने, तो हम इस प्लगइन को एक्टिवेट कर लेते हैं। जैसे दोस्तों आपका प्लगइन एक्टिवेट होगा, हम अगला स्टेप लेंगे एंड इसके अंदर जो भी हमारे पास टेम्पलेट्स मिलेंगे हमें रेडी टेम्पलेट्स, उनको हम इंस्टॉल करेंगे हमारी ecommerce website में। ठीक है, तो देखिए हमारा प्लगइन एक्टिवेट हो चुका है दोस्तों। हम क्या करेंगे, नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड उस प्लगइन को देख लेते हैं कहाँ हमें मिलेगा। यहाँ पे देखिए स्टार्टर टेम्पलेट करके आपको प्लगइन मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, सी लाइब्रेरी के ऊपर क्लिक कर देंगे एंड जैसे दोस्तों सी लाइब्रेरी के ऊपर आप क्लिक करोगे, स्टार्टर टेम्पलेट के अंदर जो भी आ, जो थीम्स हैं, यानी कि जो इनबिल्ड थीम्स है, वो थीम्स हमारे सामने ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए getting started with starting template. तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, बिल्ड योर वेबसाइट नाउ के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। एंड यहाँ पे सबसे पहले हम चूज कर लेंगे पेज बिल्डर। तो हम क्या करेंगे, एलिमेंटर के ऊपर क्लिक करेंगे जिसमें हमें ड्रैग एंड ड्रॉप का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने ये ऑप्शन चूज किया। एंड उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे थीम चूज करना है। तो हमें थीम चूज करना है दोस्तों यहाँ पे ecommerce का, ठीक है। तो हम यहाँ पे ecommerce के ऊपर क्लिक कर देते हैं एंड यहाँ पे हमें जो भी ecommerce से रिलेटेड कैटेगरीज हैं उसके हमें थीम यहाँ पे मिल जाएंगे। फ्री और पेड दोनों थीम्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपके सामने ये ऑप्शन खुल गया है। एंड यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं काफी सारे आपको थीम्स मिलेंगे जहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग एक थीम को चूज कर सकते हैं और उसको इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मुझे ये वाला थीम काफ़ी अच्छा लग रहा है, मैं क्या करूंगा इसके ऊपर क्लिक कर देता हूं। एंड यहाँ पे मैं क्या करता हूं, इसके अंदर अगर आपके पास लोगो वगैरह है तो आप यहाँ पे लोगो वगैरह अपलोड कर दीजिए। एंड अगर नहीं अभी आपके पास तो यहाँ पे करना क्या, स्किप एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। एंड कलर वगैरह का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे मिल रहा होगा। तो अभी जो डिफॉल्ट कलर है, अगर आप ये वाला कलर रखना चाहते हैं तो ठीक है, अदरवाइज देखिए यहाँ पे आप कोई भी कलर चूज कर सकते हैं नया। जैसे आप कलर चूज करोगे आपके थीम का जो कलर है वो भी ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे फॉन्ट वगैरह भी आप चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। एंड फाइनली देखिए आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करोगे, यहाँ पे देखिए आपके सामने वन लास्ट स्टेप जिसके अंदर आपको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं डालनी है। यहाँ पे आपके सारे ऑप्शंस इनेबल हो रखे होंगे ऑलरेडी। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, submit and build my website के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी जो फ्री थीम है वो अभी हमारी वेबसाइट में इंस्टॉल हो रही है। एंड जैसे दोस्तों ये थीम इंस्टॉल होगी वर्डप्रेस हमारी वेबसाइट के अंदर, हम इस थीम को कस्टमाइज करेंगे एंड उसके बाद प्रोडक्ट अपलोड करके हम अपनी वेबसाइट को सेल करना यानी कि ट्रैफिक लाना एंड प्रोडक्ट को सेल करना स्टार्ट करेंगे। ओके, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं, ओके तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेशंस, हमारा जो थीम इंस्टॉल हो चुका है एंड हमारी वेबसाइट भी बनके रेडी हो चुकी है। अब आपको करना क्या है, आप अपनी वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए व्यू और वेबसाइट का ऑप्शन आपको दिखेगा, बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप बटन के ऊपर क्लिक करोगे ट्रेंडी क्लोथ्स डॉट कॉम हमारी जो वेबसाइट है वो हमारे सामने ओपन हो जाएगी। एंड हम देख सकते हैं कि हमारी जो वेबसाइट है उसके अंदर हमारा थीम भी इंस्टॉल हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इस प्रकार की जो थीम वेबसाइट है वो हमारी जो है बन के रेडी हो चुकी है। एंड इसके अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्रकार से अगर आप कोई भी प्रोडक्ट अपलोड करोगे तो इस प्रकार से देखिए आपका प्रोडक्ट दिखने वाले हैं। एंड ये काफ़ी अच्छी थीम है, काफ़ी अट्रैक्टिव थीम है। अगर आप इसको अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज करेंगे तो काफ़ी अट्रैक्टिव आपका दिखने वाला है। एंड ये थीम को देख के कोई भी ये नहीं बता सकता कि आपने फ्री थीम यहाँ पे यूज़ करी है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी अट्रैक्टिव आपका दिख रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है यहाँ पे अपनी वेबसाइट के अंदर थीम वगैरह इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है।
अब देखिए थीम इंस्टॉल करने के बाद आपका फाइनल वर्क यहाँ पे रह गया है आपकी वेबसाइट को कस्टमाइज करना। तो आप अपनी वेबसाइट को कस्टमाइज कैसे कर सकते हैं, देखिए मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पे सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करना है एंड ड्रैग एंड ड्रॉप करते ही आपकी वेबसाइट को जो है आप लाइव एडिट कर सकते हैं। तो सबसे पहले एडिट करने के लिए देखिए आपको करना क्या है, एडिट विद एलिमेंटर का ऑप्शन दिखेगा तो सिंपली दोस्तों आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करोगे हमारी वेबसाइट को हम यहाँ पे लाइव एडिट कर सकते हैं। आप दोस्तों देख सकते हैं हमें यहाँ पे वेबसाइट लाइव एडिट करने का ऑप्शन मिल चुका है। अब आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे बस ड्रैग एंड ड्रॉप करनी है कुछ चीज़ें एंड यहाँ पे आपको जो इमेजेस है वो वहाँ पे इजीली चेंज कर सकती हैं। जैसे मान लीजिए आपको ये इमेज चेंज करना है तो आप इसके ऊपर दो बार क्लिक कर दो एंड जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे देखिए यहाँ पे इमेज चेंज करने का ऑप्शन आ चुका है। तो आप चूज इमेज के ऊपर क्लिक कर सकते हो एंड यहाँ पे देखिए आप अगर कोई फ्री इमेजेस हैं तो फ्री इमेजेस का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। जिस प्रकार का आपका प्रोडक्ट है उस प्रकार से आप यहाँ पे फ्री इमेजेस ले सकते हैं। अदरवाइज देखिए आपके पास अपलोड फाइल का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा, जिसमें आप क्या कर सकते हो, सेलेक्ट फाइल के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड आपके कंप्यूटर लैपटॉप पीसी में जो भी आपके पास फाइल्स है आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड, तो वहाँ पे क्या कर सकते हो आप जो है जो इमेजेस हैं वो यहाँ पे इजीली अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने अपने लैपटॉप पीसी से एक इमेज करके आपको अपलोड करके दिखा दिया। तो इस प्रकार से वैसे दोस्तों आप अपनी इमेज को अपलोड कर सकते हैं एंड जो है यहाँ पे आप अपनी नई इमेज को लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों अगर आपको कुछ टैक्स वगैरह में चेंज करना है तो यहाँ पे देखिए आप, आप दो बार टैक्स पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आप इजीली चेंज कर सकते हो। जैसे बॉक्स काट करके आप जो है यहाँ पे डाल सकते हो या फिर ट्रेंडी क्लोथ्स करके इस प्रकार से आप जो है लिख सकते हो टेक्स्ट को। एंड आपको बटन चेंज करना है तो देखिए यहाँ पे बटन पे क्लिक करना है आपको एंड यहाँ पे देखिए टेक्स्ट बटन चेंज करना है या फिर दोस्तों आपको लिंक डालनी है तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखिए आपको यहाँ पे इसके अंदर कुछ चेंज करना है तो यहाँ पे इस पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए आपको टाइटल चेंज करने का ऑप्शन आ चुका है, डिस्क्रिप्शन चेंज करने का ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पे इमेज चेंज करने का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे देखिए प्रोडक्ट अपलोड करने का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा, लेकिन यहाँ से आप डायरेक्ट प्रोडक्ट पे अपलोड नहीं कर सकते या चेंजेस नहीं कर सकते। नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करने का ऑप्शन आ रहा है एंड यहाँ पे देखिए आप इसके अंदर भी आपको चेंजेस वगैरह करना चाहते हैं, कोई टाइटल वगैरह चेंज करना है तो वो ऑप्शन भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो मेरा मतलब ये है दोस्तों कि आप डायरेक्ट जो है लाइव अपनी वेबसाइट को यहाँ पे इजीली एडिट कर सकते हो। अब आपको कुछ नई चीज़ें ऐड करनी है, जैसे यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक कर सकते हो, यहाँ पे एक नया स्ट्रक्चर ऐड कर सकते हो एंड यहाँ पे देखिए आपका नया स्ट्रक्चर ऐड होने के बाद प्लस बटन पे आपको क्लिक करना है एंड और कुछ चीज़ें आपको ऐड करनी है ना तो वो देखिए यहाँ पे आप इजीली ऐड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपको नया पोर्टफोलियो बनाना है, गैलरी बनानी है, फॉर्म बनाना है, स्लाइडर बनाना है, या फिर देखिए नीचे ऑप्शंस आपको और मिल जाएंगे, जैसे प्राइस लिस्टिंग है, प्राइस टेबल है, यहाँ पे और ऑप्शंस मिल जाएंगे। ecommerce अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखोगे ना तो देखिए ecommerce के ऑप्शंस भी आपको मिल जाएंगे, जैसे वो कॉमर्स पे क्लिक कर सकते हो एंड यहाँ पे देखिए वो कॉमर्स का आपको कुछ चीज़ें ऐड करनी है तो देखिए वो कॉमर्स के अंदर भी आपको काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएगी, जिसको बस आप ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे ना, यहाँ पे देखिए ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो आपका काम ईजिली हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपनी जो थीम है उसको लाइव एडिट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे अब आपको करना क्या है, ये जो काम आपने किया है वैसे आप इसको सेव कर देना। यहाँ पे अपडेट बटन पे क्लिक करते ही सेव हो जाएगा एंड फिर आपका जो है यहाँ पे थीम वगैरह यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप लाइव अपनी थीम को या वेबसाइट को एडिट कर सकते हैं। अब देखिए एक चीज़ और आपका बाकी रह गया है, आपका लोगो वगैरह लगाना या फिर इसका मेन्यू वगैरह क्रिएट करना, तो वो कहाँ से कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले तो आपको मेन्यू का ऑप्शन दिखेगा जिसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। तो मैं एक बार आपको मेन्यू क्रिएट करना बता देता हूँ कि कैसे आप अपना मेन्यू क्रिएट कर सकते हो। मेन्यू इसको बोलते हैं, ये आप ऊपर देख रहे हैं ना, इसको बोलते हैं आपका मेन्यू, हेडर मेन्यू वगैरह। तो जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, ये देखिए आपके सामने मेन्यू वगैरह का ऑप्शन आ रहा है जिसके अंदर आपको कोई चीज़ें ऐड करनी है। जैसे यहाँ पे सबसे पहले तो मेन मेन्यू सेलेक्ट कर लीजिए एंड यहाँ पे देखिए आपको एवरीथिंग, ग्रोसरी, जूस, इसके अंदर कोई भी चीज़ ऐड करनी है, जैसे शॉप वाला बटन ऐड करना है तो यहाँ पे ऐड टू मेन्यू के ऊपर क्लिक करते ही आपका यहाँ पे शॉप वाला नया बटन ऐड हो जाएगा, सॉरी नया पेज ऐड हो जाएगा। ये देखिए शॉप पेज ऐड हो गया। सेव मेन्यू के ऊपर क्लिक करोगे ना तो ये देखिए आपका मेन्यू के अंदर शॉप वाला पेज ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना मेन्यू वगैरह भी क्रिएट कर सकते हैं। मेन्यू वगैरह क्रिएट करने के अलावा दोस्तों आप अपना लोगो वगैरह कहाँ से अपलोड करोगे, तो लोगो वगैरह अपलोड करने के लिए देखिए यहाँ पे कस्टमाइज का ऑप्शन आपको दिखेगा अपीयरेंस के अंदर। अपीयरेंस के अंदर आपको मेन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, विजिट्स का ऑप्शन दिख रहा है, कस्टमाइज का ऑप्शन दिख रहा है, सभी चीज आपको यहाँ पे दिखेगी। तो मैं कस्टमाइज के ऊपर क्लिक कर देता हूँ एंड जैसे दोस्तों आप कस्टमाइज के ऊपर क्लिक करोगे आपको आपकी वेबसाइट के अंदर जो लोगो वगैरह है वो अपलोड करने के ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं हमने जैसे कस्टमाइज ऑप्शन पे क्लिक किया, यहाँ पे आप अपनी थीम के अंदर जो भी कस्टमाइजेशन है वो कर सकते हो। जैसे सबसे पहले ग्लोबल ऑप्शन दिख रहा है, हेडर बिल्डर दिख रहा है, जिसके ऊपर आप क्लिक करोगे ना तो ये आपका हेडर है। ठीक है, यहाँ से आप अपनी वेबसाइट को लाइव बिल्ड कर सकते हो। हेडर बिल्ड पे जैसे क्लिक करोगे ना, ये देखिए आपके सामने आपकी साइट का लोगो आ चुका है। मैं एक बार पीछे क्लिक कर देता हूँ, ये देखिए आपकी साइट का जो लोगो है वो आपके सामने आ जाएगा, जहाँ से आप अपनी साइट का लोगो वगैरह चेंज कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, लोगो चेंज कर सकते हो। ठीक है, इसके अलावा हेडर में और क्या क्या चीज़ें ऐड करनी है आपको, अकाउंट ऐड करना है, कार्ट ऐड करना है, प्राइमरी मेन्यू वगैरह है, सेकेंडरी मेन्यू वगैरह ऑप्शन है। यहाँ से आप जो है अपनी साइट को जो है ईजिली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसके अलावा बैक बटन पे प्रेस कर के और चीज़ें आप देख सकते हैं, जैसे आपका ये ब्लॉग ऑप्शन है, पेजेस ऑप्शन है, यहाँ पे फुटर बिल्डर भी आपको मिल जाएगा जिसमें आप अपनी साइट का या यहाँ से डायरेक्ट फुटर भी बना सकते हो। ये देखिए आपका फुटर बिल्डर भी मिल जाएगा जहाँ पे कॉपीराइट वगैरह या सोशल अकाउंट्स वगैरह यहाँ से इजीली बिल्ड कर सकते हैं या फिर चेंज कर सकते हैं। तो ये आपकी साइट कस्टमाइजेशन ऑप्शन है जहाँ पे आप अपनी साइट का लोगो वगैरह चेंज कर सकते हैं, आप हेडर बना सकते हैं, मेन्यू बना सकते हैं या फिर फुटर वगैरह बना सकते हैं।
तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपनी साइट को कस्टमाइज कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। एंड वर्डप्रेस में दोस्तों आपको अगर नहीं समझ में आ रहा तो यूट्यूब पे कुछ ट्यूटोरियल्स देख लीजिए वर्डप्रेस के, जहां आपको, जिनको अगर आप देख लेंगे तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि आप किस प्रकार से आप अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट को ईजिली कस्टमाइज और डिज़ाइन कर सकते हैं। ठीक है, देखिए फाइनली अब आप अपनी वेबसाइट में प्रोडक्ट कैसे अपलोड कर सकते हैं, जहां से प्रोडक्ट अपलोड करने के बाद आपको ऑर्डर्स वगैरह रिसीव हो, तो वो फाइनल स्टेप मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए ऑर्डर आपको, सॉरी प्रोडक्ट अपलोड करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। एंड जैसे नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले वू कॉमर्स एंड वू कॉमर्स के नीचे आपको प्रोडक्ट ऑप्शन दिखेगा। तो प्रोडक्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको एंड यहाँ पे आपको न्यू ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करना है। एंड जैसे दोस्तों आप ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने प्रोडक्ट अपलोड करने वाला जो पेज है वो भी ओपन हो जाएगा। देखिए अगर आपको नहीं समझ में आ रहा कि प्रोडक्ट आप कैसे अपलोड कर सकते हैं, तो जो वेबसाइट के अंदर आपके ऑलरेडी प्रोडक्ट अपलोड हो रखे हैं आप उन्हीं को कस्टमाइज कर सकते हैं, उन्हीं को चेंजेस कर सकते हैं एंड उनकी इमेजेस वगैरह चेंज करके आप कस्टमाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो ऐड न्यू प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट का नाम डालना है। जैसे मैं नाम डाल के दिखा देता हूँ, जैसे यहाँ पे नेम वन, जैसे यहाँ पे नेम वन में डाल देता हूँ। एंड उसके बाद देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपके प्रोडक्ट के जो डिस्क्रिप्शंस वगैरह हैं वो आपको डालना है। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको प्रोडक्ट डेटा पूछा जा रहा है, तो जनरल ऑप्शन आपको दिख रहा है, जनरल ऑप्शन में आपके रेगुलर प्राइस डालना है एंड आपकी सेल प्राइस डालनी है। उसके बाद दोस्तों इन्वेंट्री ऑप्शन दिख रहा है, जिसके अंदर इन्वेंट्री आप दे सकते हो, इन स्टॉक है या नहीं है। उसके बाद दोस्तों शिपिंग ऑप्शन दिख रहा है, जिसमें आपका वेट वगैरह है, आपकी हाइट वगैरह है, वगैरह वगैरह, वो आपको डालनी है। उसके बाद दोस्तों एट्रीब्यूट का ऑप्शन आपको दिख रहा है, आप एट्रीब्यूट वगैरह क्रिएट कर सकते हो। एडवांस ऑप्शन दिखेगा एंड मोर ऑप्शन भी आपको दिख जाएंगे। तो बस ये सारी चीज़ें आपको ऐड करनी है। यहाँ पे बेसिक चीज़ें आपसे पूछी जा रही है, ये सब चीज़ें ऐड करनी है। यहाँ पे आपको कैटेगरी ऑप्शन दिखेगा, जिस भी प्रकार का आपका प्रोडक्ट है उस प्रकार की कैटेगरी आप यहाँ पे बना सकते हो। अगर ऑलरेडी कैटेगरी है तो उस कैटेगरी के अंदर अपलोड कर सकते हो। एंड जैसे दोस्तों आप प्रोडक्ट अपलोड करोगे, आपका प्रोडक्ट आपकी वेबसाइट में लिस्ट हो जाएगा। एंड प्रोडक्ट लिस्ट होने के बाद बस आपको करना क्या है, आपकी वेबसाइट के अंदर और जो बाकी चीज़ें रह गई हैं जैसे शिपिंग लगाना, पेमेंट मेथड लगाना, एंड उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, Facebook पे ऐड चलाना, गूगल पे ऐड चलाना, ट्रैफिक लाना है। और ट्रैफिक आएंगे तो ऑर्डर आएंगे, ऑर्डर आएंगे तो फिर आप पैसा कमाना शुरू कर सकते हो। तो इस प्रकार से दोस्तों आप वर्डप्रेस के ऊपर ब्लू होस्ट की एक होस्टिंग लेके फ्री ट्रायल वाला थर्टी डेज का आप फाइव से वन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर अपनी एक ecommerce website को इजीली सेटअप कर सकते हैं, बिल्ड कर सकते हैं। और इस ecommerce website को बनाने के बाद आप इस वेबसाइट की मदद से हर महीने पचास से साठ हज़ार रुपये इजीली कमा सकते हैं। अगर आप थोड़ी बहुत मेहनत कर लेंगे, थोड़ा बहुत काम कर लेंगे, तो आप हर महीने इस ecommerce website की मदद से एक लाख या उससे ज़्यादा भी पैसा कमा सकते हो। ठीक है, तो आज मैंने आपको बताया इस वीडियो में कि कैसे आप अपने लिए एक ecommerce website को बड़ी आसानी से वर्डप्रेस पे बिल्ड कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो कंप्लीट समझ में आ गया होगा। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक करना, शेयर करना, कैसा लगा वीडियो आप वो भी मुझे कमेंट करके बताना। अगर आपने दोस्तों वीडियो पूरा देखा है तो प्लीज कमेंट में जाके फुल वीडियो एंड साथ में अपना नाम टाइप करना, जिससे मुझे पता चल जाएगा कि कौन पर्सन इस वीडियो को एंड तक देख रहा है, कौन बंदा सीखने की कोशिश कर रहा है। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड आपको कोई सवाल जवाब करना है या पूछना है तो आप मुझे वो भी कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करना, मैं आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश जरूर करूंगा। अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए वो भी मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ताकि मैं उसके लिए उसके ऊपर आपके लिए वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर सकूं। तो दोस्तों आज का ये कंप्लीट वीडियो था। वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।